दोस्तों जिस तरह से आप हमारी गुर्जर सिरीज को बेहत प्यार दे रहे हैं उसके लिए मैं आपकी बहुत आभारी हूँ हमारा मकसद गुर्जर समाज का वो इतिहास जो इतिहास के पन्नों से गायब कर दिया गया उसको समाज के भविशे पीडी तक पहुँचाना है इसके लिए हम पूरी रिसर्च के साथ लेकर आते हैं आपके लिए वीडियो और कॉमेंट में दियेगे सुझाव पर भी हम रिसर्च करते हैं इसलिए अगर आप भी चाहते हैं और आपके मन में कोई भी सुझाव है तो आप हमें कॉमेंट बॉक्स में लिख कर दीजे अगर वो सुझाव हमें पसंद आया तो उस पर हम वीडियो जरूर बनाएंगे आज हम लेकर आए हैं गुर्जर समाज के लोक देवता देव नारायन जी का पूरा इतिहास इस वीडियो में हम आपको बताएंगे उनके बच्पन से लेकर चमतकार तक की ऐसी कहानिया जो आपने कहीं नहीं सुने होगी तो चलिए शुरू करते हैं आपका वीडियो देव नारायन जी या देव जी राजिस्थान के एक लोक देवता हैं एक पराक्रमी युद्धा के रूप में जाने जाते हैं गुर्जर समुदाय इन्हें अपना आराध्य देव मानते हैं ये बगडावत वंश के नाग वंशे गुर्जर थें जिनका मूल इस्थान वर्तमान में अजमेर के निकट नाग पहार था गुर्जर जाती एक संगठित सो संस्कृत वीर जातियों में गिने जाती हैं जिनका अधिकाल से गौरवशाली इतिहास रहा है सबाज में प्रचलित लोक कताओं के माध्यम से गुर्जर जाती के शौरे पुरुष देव नारायन के संबंद में धेर सारे जानकारियां मिलती हैं देव नारायन जी महागाथा में इनको चोहान वाईशो से संबंदित भी बताया गया है देव नाराण की फड़ के अनुसार मांडल जी के हीराराम, हीराराम के बाग सिंग और बांग सिंग के 24 पुत्र हुए जो बगडावत कहलाए इनी में से बड़े भाई सवाई भोज और माता साडू के पुत्र के रूप में विक्रम समवत 968 में माग शुकला सप्तमी को अलोकिक पुरुष देव नाराण जी का जन्म माला सेरी में हुआ था देव नारण पराक्रमी युद्धा थे जिन्होंने अत्याचारी शासकों के विरुद्ध कई संगर्ष और युद्ध किये वो शासक भी रहे उन्होंने पहुत सी सिध्धिया प्राप्त भी की थी और अपने चमतकारों के आधार पर धीरे धीरे वे गुर्जरों की देव सरोप बनते गए और अपने इष्ट देव के रूप में पूझे जाने लगे देवनारायन को विष्णू के अव्तार के रूप में गुर्जर समाज द्वारा, राजिस्थान और दक्षिन पश्चिमी मध्यप्रदेश में अपने लोक देवता के रूप में पूझा जाता है उन्होंने लोगों की दुखों और संकटों को अनिवारन किया देवनारायन महागाथा में बगड़ावतों और रान भिनाय के बीच रोचक युद्ध का वर्णन भी है देवनारायन जी का अन्तिम समय ब्यावर तैसील से 6 किलोमीटर दूरी पजर स्थित देमाली इस्थान पर गुंजरा भादरपत शुकला अपसवतमी को उनका देहवसान हुआ था देवनारायन से पीपल देद्वारा संतान वेहें न छोड़ जाने के आगरे पर बैकुंट जाने से पुर्व पीपल दे से एक पुत्र बीला और पुत्री बीली उत्पन हुए थे उनका पुत्र ही देवनारायन जी का प्रथम पुजारी था कृष्णी की तरह ही देव नाराइन भी गायों के रक्षक थे उन्होंने बगडावतों के पाँच गाये खोजी जिनमें सामाने गायों से विशिष्ट लक्षन थे देव नाराइन जी प्राते काल उड़ते ही सरे माता गाये के दर्शन करते थे ये गाय बगडावतों के गुरू रूपनात ने सवाई भोज को दे थी देव नारायन जी के पास 98,000 पशुधन था जब ये देव नारायन जी की गाये रान भिनाय का राना घेर ले जाता है तो देव जी गायों के रक्षार्थ के खातिर राना से युद्ध भी करते हैं और गायों को छुड़ा कर वापस भी लाये थे देव नारायन जी की सेना में गौले जादा थे 1445 गौलों का होना लगभग इन में बताया गया है जिनका काम गायों को चराना और गायों की रक्षा करना था देव नारायन जी ने अपने अन्युआईयों को गायों की रक्षा करने का संदेश भी दिया था इन्होंने जीवन में बुरायों से लड़कर अच्छाईयों को जन्म दिया आतंक वाज से संघर्ष करके सच्चाई की रक्षा की और शांती की स्थापना की हर आसाहाई की रक्षा करी राजिस्थान में जगे जगे इनके अन्युआयों ने देवाले भी बनाये हैं जिनको देवरा कहा जाता है ये देवरे अजमेर, चित्तौड, भीलवाडा और टौक में काफी संख्या में हैं देवनारण जी का प्रमुख मंदिर भीलवाडा जिले के आसिंद कजबे के निकट खारी नदी के तट पर सवाई भोज में है देव नाराणजी का एक प्रमुख देवाले निवाई तहसील के जोदपुरिया गाओं में वनिस्थली से नौ किलोमेटर दोरिस्थे थे भगवान विश्णु का अवतार कहे जाने वाले गुर्जर जाती क्या राध्य देव भगवान श्री देव नाराइन जी का जन्म विक्रम समवत 960 मार्ग शुकल की सप्तिमी के दिन माला सेरी में हुआ था इनके पिताजी का नाम सवाई भोज और मा का नाम साडू था इस कारण इन्हें साडू माता का लाल भी कहा जाता है बच्पन की बात करें तो बच्पन में देव जी का नाम उदय सिंग था इनका विवार राजकुमारी पीपल दे और दो दूसरी रानियों नाक कन्या और दैत्य कन्या के साथ भी हुआ था इनके एक बेटा बीला जो बाद में प्रथम पुजारी बना और बेटी का नाम बीली था कहा जाता है कि देव जी के जन्म के एक दिन पुर्व भादवी चटी तिथी को उनके प्रिया घोडे नीलागर का जन्म हुआ था मानिता के नुसार मा साडू को स्वपन में देव जी के अवतार से पुर्व उनकी सवारी के जन्म का संकेत मिला था देव नाराण जी की पिता सवाई भोज ने दो विवा किये थे पहली राणी का नाम पद्मा था मारवाड के सुलंकी सामन के बेटी जैमती सवाई भोज से विवा करना चाती थी मगर उसके पितार राणा के राज दुर्जन राल के साथ उनका विवा संपन करवाना चाते थे जब दुर्जन साल बारात लेकर गोठा जा रहे थे तो सवाई भोज भी वहाँ पहुँच जाते हैं यहां दोनों युद्धाओं के बद्य भयंकर युद्ध हुआ और इस युद्ध में सवाई भोज और जैमती वीरगती को प्राप्थ हो जाते हैं साथ ही दुर्जन साल अपने होने वाले रानी के खोने और अपमान का बद्ला भोज के खांदान को समाप्त करके लेना चाते थे उस समय भोज की दूसरी रानी साडू गर्बवती थी गुरु रोपनाज जी ने उस समय कहा था कि रानी आपके गर्व में पल रहा एक महान योद्धा होगा जो बड़ा होकर अपने पिता की मौत का बदला लेगा साडु माता अपने बेटे को बचाने के लिए माला सेरी में रहना आरंब कर देती है वहां सवाई बहुच का जन्म होता है लेकिन जब दुर्जन साल को इसकी खबर मिली तो साडु माता और उनके बेटे को मारने के लिए उसने सेना भीजी जब ये खबर साडु मा के कानों में पड़ी तो उन्होंने देव नारायन जी को लेकर अपने पीहर देवास का रुख कर लिया इस तरह अपने ननिहाल में देव जी बड़े हुए और अश्तर विद्या और घुड सवारी का भी ज्यान लिया देवास के एक सिद्ध वट के नीचे वे बैठकर साधना किया करते थे राजस्थान के चमतकारी लोक देवताओं में देव नारायन जी भी एक थे ये एक सिद्ध पुरुष थे जिन्होंने अपनी सिद्धियों का प्रयोग समाज के कल्यान और उठान के कार्यों में किया उनके मुखे चमतकारों में छोचो भाट को जीवित करना, पीपल दे के कुरूपता दूर करना, सोखी नदी में पानी बहने कलना, सारंग सेट को पुनर जीवित करना जैसी धेरो चमतकार शामिल है विष्णू की साधना करने वाले देव नारण जी ने देविये शक्तिया प्राप्त की थी एक बार की बात है कि धार की राजा जैसिंग अपनी पुत्री पीपल दे की आस्वस्तिता के चलते देव जी के पास आए उन्होंने अपनी शक्तियों से पीपल दे को बिल्कुल ठीक कर दिया आगे चलकर इनी राजकुमारी के साथ देव जी का विवा हुआ था संपूर्ण भारत में गुर्जर समाज का ये सरवाधिक पौरानिक तेर्थिस्तल है देव नारायन जी की भुजा भोपाओं द्वारा किये जाती है ये भोपा विविनस्थानों पर जाकर गुर्जर समुदाय के मध्य फड यानि की लपेटे हुए कपड़े पर देव नारायन जी के चित्रत कथा के माध्यम से देव जी की कथा का वाचन करते हैं देव नारायन जी की फड में 335 गीत हैं जिनका लगभग 1200 प्रष्ट में संग्रह किया गया है और लगभग 15,000 पंक्तिया हैं ये गीत परंपरागत भोपाओं को कंठस्त याद रहते हैं देव नारायन जी की फड राजस्थान के फडों में सरवाधिक लोग प्रिय है और सबसे बड़ी है समवत 999 में महज 31 वर्ष की अलपायू में भगवान देव नारायन ने इस लोग को अलविदा कह दिया था जीवन भर गायों की सेवा और रक्षा करने वाले देव जी को गौर रक्षक लोग देवता के रूप में पूजा जाता है और उनके थान को देवरा भी कहा जाता है उनकी लोग कथा का वाचन फड के माध्यम से किया जाता है भारा सरकार ने इनके सम्मान में 2 सितंबर 1992 और 3 सितंबर 2011 को 5 रुपए के नोट पर देव नारायन जी के फड़का चितर भी अंकित किया था आसंद धाम पर भादो शुक्ल सब्तमिति थी के दिन विशाल मेला भरता है और राजस्थान, मध्यप्रदेश और हर्याना से बड़े संख्या में श्रधालू यहां पहुँच कर बाबा के दर्शन करते हैं हलाकि कुछ लोग उनकी जयनती किती थी अक्षित रतिया के दिन भी मनाते हैं तो यह था देव नारायन जी का वो गौरव शाली एतिहास और उन से जुड़ी हुई कोई रोचक कहानिया कैसे लगए आपको कॉमेंट करके जरूर बताएगा कॉमेंट बॉक्स में साथ ही अगर आप अपने सुझाव देना चाहते हैं तो वो भी लिख दीजेगा अगर वो सुझाव हमें पसंद आएंगे तो उस पर हम वीडियो जरूर बनाएंगे धन्यवाद जटका, करंट, श्रॉप, ना मने, पर कारण सिर्फे लापरवाही इस लापरवाही का भुक्तान कई बार उन्हें करना पड़ता है जो हमारी परिशानियों को दूर करते हैं वो एलेक्ट्रिशन या वरकर जो हमारी एलेक्ट्रिक रिपेर के लिए आते हैं लेकिन किसी ना किसी लापरवाही की वज़य से हाथसों का शिकार हो जाते हैं होनी को तो कौन टाल सकता है ऐसा कहने से कुछ नहीं होगा क्योंकि ऐसे हाथसे बिल्कुल टल सकते हैं अगर आपके घर में लगा हो Safe on Power Purifier रहू शौक फ्री Safe on Power Purifier के साथ इसे लगवानी के लिए आज ही अपने नजदी की डिस्टिब्यूटर से संपर्क करें